नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN News के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
दो सौ छियानवे अंक चढ़कर उनपचास हजार पाँच सौ दो दशमलव इकतालीस पर बंद हुआ सेंसेक्स, चौदह हजार नौ सौ अंक के ऊपर बंद हुआ निफ्टी और सैतालीस हजार नौ सौ सत्तर प्रति दस ग्राम पर पहुंचा सोना, बहत्तर हजार तीन सौ चौबीस प्रति किलो पर पहुंची चांदी।
विदेशों में दोनों कीमती धातुओं में तेजी के बीच आज घरेलू स्तर पर सोना दो सौ रुपये प्रति 10 ग्राम से अधिक और चांदी नौ सौ रुपये प्रति किलोग्राम के करीब महंगी हो गई है।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना हाजिर सात डॉलर चमक कर एक हजार आठ सौ अड़तीस दशमलव चालीस डॉलर प्रति औंस पर पहुंच गया। जून का अमेरिकी सोना वायदा भी नौ दशमलव चालीस डॉलर की मजबूती के साथ एक हजार आठ सौ चालीस दशमलव सत्तर डॉलर प्रति औंस बोला गया। चांदी हाजिर शून्य दशमलव सत्ताईस डॉलर की बढ़त के साथ सत्ताईस दशमलव इकहत्तर डॉलर प्रति औंस के भाव बिकी। घरेलू स्तर पर एमसीएक्स वायदा बाजार में सोना दो सौ उन्नीस रुपए यानी शून्य दशमलव छियालीस प्रतिशत चमक कर सैतालीस हजार नौ सौ सत्तर रुपए प्रति दस ग्राम पर और सोना मिनी भी इतनी ही तेजी के साथ सैतालीस हजार नौ सौ अड़तीस रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंची। चांदी तीन सौ पंचानवे रुपए यानी एक दशमलव पच्चीस प्रतिशत की बढ़त में बहत्तर हजार तीन सौ चौबीस रुपए प्रति किलोग्राम पर रही। चांदी मिनी भी आठ सौ सत्तासी रुपए बढ़कर बहत्तर दशमलव तीन सौ उन्नीस रुपए प्रति किलोग्राम के भाव बोली गई। Bureau report, BCN news.
घरेलू शेयर बाजारों में जारी तेजी से अंतरबैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया सोमवार को 17 पैसे मजबूत हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर तिहत्तर दशमलव पैंतीस रुपए का बिका।
भारतीय मुद्रा लगातार तीन दिन में छप्पन पैसे मजबूत हुई है। पिछले कारोबारी दिवस पर यह 26 पैसे चढ़कर तिहत्तर दशमलव बावन रुपए प्रति डॉलर पर रही थी। रुपए में आज शुरू से ही तेजी रही। यह अठारह पैसे की बढ़त के साथ तिहत्तर दशमलव चौंतीस रुपए प्रति डॉलर पर खुला और दिन भर तिहत्तर दशमलव तैंतीस रुपए प्रति डॉलर और तिहत्तर दशमलव अड़तालीस रुपए प्रति डॉलर के सीमित दायरे में रहा। अंत में गत दिवस की तुलना में सत्रह पैसे मजबूत होकर तिहत्तर दशमलव पैंतीस रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ। घरेलू शेयर बाजारों में आज लगातार चौथे दिन रही तेजी से रुपए को भी बल मिला है। बीएसई का सेंसेक्स शून्य दशमलव साठ प्रतिशत और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी शून्य दशमलव अस्सी प्रतिशत चढ़कर बंद हुआ। Bureau report, BCN news.
घरेलू बाजार में वाहनों की खुदरा बिक्री में वित्त वर्ष 2020 से 21 के दौरान 30 प्रतिशत और गत अप्रैल में माह दर माह आधार पर 28 प्रतिशत की गिरावट आई है।
ऑटोमोबाइल डीलर संगठनों के महासंघ फाड़ा द्वारा सोमवार को जारी आंकड़ों में बताया गया है कि अप्रैल में देश में कुल उनपचास हजार छह सौ अठहत्तर वाहनों का पंजीकरण हुआ, जो मार्च 2021 के मुकाबले अट्ठाईस दशमलव पंद्रह फीसदी कम है। दोपहिया वाहनों का पंजीकरण सत्ताईस दशमलव तिरसठ प्रतिशत घटकर ग्यारह लाख पंचानवे हजार चार सौ पैंतालीस पर आ गया। तिपहिया वाहनों के पंजीकरण में तिरालीस प्रतिशत की गिरावट रही और यह अड़तालीस हजार चौंतीस इकाई रहा। यात्री वाहनों, ट्रैक्टरों और वाणिज्यिक वाहनों की बिक्री क्रमश 25 प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत और 24 प्रतिशत की गिरावट आई है। अप्रैल में कुल दो लाख उनासी हजार सात सौ पैंतालीस यात्री वाहन पंजीकृत हुए। पिछले साल अप्रैल में राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के कारण डीलरों ने एक भी वाहन नहीं बेचा था, इसलिए इस साल अप्रैल के आंकड़ों की तुलना इसी साल मार्च के आंकड़ों से की गई है। फाड़ा ने बताया कि वित्त वर्ष 2020 से 21 में देश में कुल एक करोड़ बावन लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ उन्नीस वाहन पंजीकृत हुए, जो वित्त वर्ष 2019 और 20 की तुलना में उनतीस दशमलव पचासी प्रतिशत कम है। यह पंजीकृत होने वाले वाहनों की आठ साल में न्यूनतम संख्या है। इस दौरान ट्रैक्टर को छोड़कर अन्य सभी वर्गों के वाहनों की बिक्री में कमी आई है। Bureau report, BCN news.
Bombay share बाजार में सोमवार को लगातार चौथे दिन बढ़त दर्ज की गई। दवा और ऊर्जा क्षेत्र के शेयरों में लिवाली का समर्थन बने रहने से सेंसेक्स दो सौ छियानवे अंक चढ़ गया।
एनएसई का निफ्टी भी 14,900 अंक के ऊपर बंद हुआ। सेंसेक्स दो सौ पंचानवे दशमलव चौरानवे अंक चढ़कर उनपचास हजार पाँच सौ दो दशमलव इकतालीस अंक पर और निफ्टी एक सौ उन्नीस दशमलव बीस अंक यानी शून्य दशमलव अस्सी प्रतिशत सुधर कर चौदह हजार नौ सौ बयालीस दशमलव पैंतीस अंक पर बंद हुआ है। UltraTech cement, Infosys, Reliance industries और एचसीएल टेक जैसे शेयरों में नुकसान हुआ है। कोविड 19 के बढ़ने और कई राज्यों में लगाए गए लॉकडाउन की चिंताओं के बावजूद बाजार लगातार मजबूती से आगे बढ़ रहे हैं। दिन में धातु, दवा, वाहन और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के शेयरों में बढ़त से बाजार को समर्थन प्राप्त हुआ है। ज्यादातर क्षेत्रों के सूचकांक लाभ में बंद हुए हैं। Bureau report, BCN news.
बीमा कंपनी भारतीय जीवन बीमा निगम ने मार्च तिमाही के दौरान कंपनियों में अपनी इक्विटी हिस्सेदारी बेचकर मुनाफा वसूली की है।
प्राइम डेटाबेस की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि एक प्रतिशत से अधिक हिस्सेदारी वाली दो सौ छियानवे कंपनियों में उसका कुल निवेश दिसंबर 2020 के तीन दशमलव सत्तर प्रतिशत के मुकाबले घटकर मार्च में तीन दशमलव सैंसठ प्रतिशत रह गया, जो अब तक सबसे कम है। प्राइम डेटाबेस समूह के प्रबंध निदेशक प्रणव हल्दिया ने कहा है कि ऐसा एलआईसी द्वारा मुनाफा वसूली करने के कारण हुआ है, जबकि 2012 में यह निवेश प्रतिशत के उच्च स्तर पर पहुंच गया था। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
दो सौ छियानवे अंक चढ़कर उनपचास हजार पाँच सौ दो दशमलव इकतालीस पर बंद हुआ सेंसेक्स, चौदह हजार नौ सौ अंक के ऊपर बंद हुआ निफ्टी और सैतालीस हजार नौ सौ सत्तर प्रति 10 ग्राम पर पहुंचा सोना, बहत्तर हजार तीन सौ चौबीस प्रति किलो पर पहुंची चांदी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।